Hello students, so this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन। और जब 100% फ्री कहा जाए तो इसका मतलब ये नहीं होता कि दो चैप्टर के बाद किसी भी तरीके का पेड सब्सक्रिप्शन लेना है। Magnet Brains पर आपको CBSE, Hindi medium, English medium, state board, बहुत सारे फेमस राइटर्स का बुक का सॉल्यूशन या फिर एनटीएसई ओलंपियाड और बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन करवाई जाती है 100% फ्री ऑफ कॉस्ट, बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के। तो हम क्या स्टार्ट करने जा रहे हैं? तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 6 का Science सब्जेक्ट। वेल, Science के लिए हमने अभी क्या पढ़ लिया है, तो अभी आपके सारे चैप्टर्स जो है इस चैप्टर नंबर 12 के पहले सारे ऑलरेडी कंप्लीटेड हैं। आप हमारे इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक प्लेलिस्ट दी हुई है, उसके थ्रू सब कुछ देख सकते हैं। वेल, हमने स्टार्ट किया था चैप्टर नंबर 12 जिसका नाम है electricity and circuits. ठीक है, अब electricity and circuits में इसके पहले जो video हमने बनाया है उसमें हमने देखा electricity का यूज़ हमारे घर में कहाँ कहाँ होता है, उसका एक Introduction और कौन कौन से तरीके की सप्लाई होती है, हम लोग मतलब सप्लाई को किस तरह से ले सकते हैं। सप्लाई के टाइप तो हम थोड़ी बड़ी क्लास में पढ़ेंगे, बट सप्लाई हमें या फिर electricity हमें किस किस जगह से मिल सकती है इसके बारे में हमने हमारे Previous Video में पढ़ लिया है। अब आज का ये जो video है ये आपको electricity का क्या मेन चीज़ बताने वाला है। तो भाई electricity हमें कहाँ से मिलती है, तो हमने देखा था कि मेन सप्लाई से या फिर सेल की मदद से, इलेक्ट्रिक सेल्स की मदद से। अब electric cell का यूज़ कहाँ कहाँ होता है, तो आपने सोचा होगा कि भाई electric cell कैसे देती है, तो भाई आपका जो रिमोट चलता है या फिर आपका जो मोबाइल फ़ोन है या फिर आपने देखा होगा कि बैटरीज आपके इन्वर्टर के साथ में लगी हुई होती है, तो ये सब क्या है, ये सभी हमारी इलेक्ट्रिक सेल्स हैं जो कि हमें electricity प्रोवाइड करती हैं। अब ये अलग अलग रेटिंग की होती है। अब रेटिंग क्या होता है, मतलब कि किसी के अंदर ज़्यादा करंट होता है, किसी के अंदर कम होता है, मतलब कि वोल्टेज इनके अंदर अलग अलग होता है, उसी के हिसाब से इनको डिज़ाइन किया जाता है, वो उसकी रेटिंग होती है। जैसे कि आपके घर में बल्ब होते हैं ना, लाइट कि भाई 12 वोल्ट का का वॉट का है या 5 वॉट का है, तो ये उसकी रेटिंग है कि वो इतनी एनर्जी को खाएगा। और यहाँ पर electricity के पास अगर रेटिंग लिखी होती है मतलब ये इतनी एनर्जी आपको देगा। ठीक है, तो ये जो सेल है ये आपके 12 वोल्ट से 5 वोल्ट से स्टार्ट होती हैं और छोटी छोटी भी आपके सीरीज़ में भी आप आ, देख सकते हो, छोटी छोटी बैटरीज का भी यूज़ किया जाता है। ठीक है, चलिए तो भाई अब इसी electric cell के बारे में जानते हैं कि electric cell कैसी दिखती है, इसके किस पार्ट को क्या कहा जाता है। तो आपने आपके घरों में देखा ही होगा, रिमोट कंट्रोल में सबसे ज़्यादा हम यूज़ करते हैं टेलीविज़न के लिए, या एसी के जो रिमोट कंट्रोल्स होते हैं, या अपने टॉय में कभी-कभी electric cell का यूज़ किया जाता है। तो मतलब कि ये सभी electricity पर काम करते हैं।
तो An electric cell is a device which produces the electricity capable to run smaller appliances like torch, clock, camera, radio, etc. तो भाई जो electric cell होती है वो एक्चुअल में क्या होती है? एक्चुअल में ये electric cell आपको Electricity प्रोवाइड करती है, जिसकी मदद से आप अपने छोटे छोटे अप्लायंसेस चला पाते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक electric cell लगी हुई है और इसकी मदद से क्या हो रहा है, इसकी मदद से देखिए कि किस तरह से बल्ब चल रहा है। ठीक है, अब ये कौन सी सेल होगी यहाँ पे, तो 1.5 वोल्ट की, मतलब ये इसकी वैल्यू है कि इतने वोल्टेज की हमने यहाँ पर बैटरी को लगाया हुआ है जो कि एक बल्ब को रन कर पा रही है। A common example of the electrochemical electrochemical cell is a standard 1.5 volt cell. ठीक है, अब आप सोचेंगे कि ये इलेक्ट्रोकेमिकल वर्ड क्या है, तो भाई ये जो आपकी electric cell है ना, इसके अंदर क्या होता है, तो इसके अंदर भरे होते हैं केमिकल्स जिसकी मदद से ये एनर्जी को स्टोर करके रखती है। ठीक है, अब एनर्जी को स्टोर करके काय में रखोगे आप, बॉक्स में तो रखोगे नहीं, किसी ना किसी तरीके का केमिकल होना चाहिए। तो Electricity के अंदर क्योंकि केमिकल होता है और उसकी मदद से हमें Electricity मिलती है, इसलिए इसको कहा जाता है कि electric cell कॉम्बिनेशन है इलेक्ट्रोकेमिकल या Electricity प्लस केमिकल का, जिससे क्या नाम निकल के आया, इलेक्ट्रोकेमिकल। ठीक है, सो इसीलिए यहाँ लिखा हुआ है कि इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का जो एक कॉमन एग्जाम्पल है वो है 1.5 वोल्ट सेल। 1.5 वोल्ट सेल मतलब जिसकी मदद से आप एक बल्ब को ग्लो कर सकते हो, जला सकते हो, which is used to to power many electrical appliances such as TV remotes and clocks. और इसी का ही यूज़ करके आप क्या करते हो, रिमोट, टीवी के रिमोट को चलाते हो, आपके घर में जो घड़ी होती है, क्लॉक होती है, उसे भी आप इसी सेल की मदद से चलाते हो। तो भाई यहाँ तक आपने क्या जान लिया कि electric cell एक तरीके का छोटा सा डिवाइस है जिसकी मदद से हमें Electricity मिलती है और इससे हम हमारे बहुत सारे अप्लायंसेस छोटे छोटे जैसे कि रिमोट है, क्लॉक है, कैमरा है, रेडियो है, इन सबको जला सकते हैं। अब ये सेल जो है वो अलग-अलग एप्लीकेशन के लिए अलग-अलग तरीके से डिज़ाइन होती है। जैसे कि आपने आपके मोबाइल फ़ोन की बैटरी को देखा होगा, वो अलग होती है क्योंकि वो बैटरी है। अब बैटरी और सेल में क्या डिफरेंस है, तो सेल एक छोटी सी सेल होती है, जैसे कि आप देखिए 1.5 वोल्ट की, और अगर सेल के कॉम्बिनेशन कर दिए जाए, सेल को और बढ़ा दिया जाए, उसके अंदर की पावर को बढ़ा दी जाए, तो वो बैटरी बन जाती है। काम दोनों का एक ही है, Electricity देना, लेकिन सेल छोटा रूप है और बैटरी उसका बड़ा रूप है। ठीक है, तो भाई ये जो बैटरी है या जो सेल है, इसको हम अलग-अलग तरीके से अलग-अलग एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग डिजाइन करते हैं। इसलिए अब आपके दिमाग में क्योंकि क्वेश्चन आ रहा होगा कि छोटी सी सेल हमने देखी है, लेकिन बहुत सारी जगह अलग-अलग डिजाइन की सेल होती है, अलग-अलग, मतलब कोई मोटी होती है, कोई बहुत ही छोटी पतली सी होती है, तो इन सब के अंदर की ना वैल्यू ऐसी होती है, जिसकी जैसी रेटिंग उसके अकॉर्डिंग उसका शेप एंड साइज होता है, और दूसरी चीज़ कि उनका कहाँ पर कैसा यूज होने वाला है उसके हिसाब से भी हम उनको डिजाइन करते हैं, ठीक है। तो भाई Electric Cell का एक कॉमन एग्जांपल देख लिया आपने और ये जान लिया कि Electric Cell के अंदर क्या होता है, केमिकल होता है। इसी वजह से आप उसको क्या कहते हो, इसी वजह से आप उसे कहते हो इलेक्ट्रोकेमिकल। सो, सबसे पहले अगर अपन एक सेल से ही समझना शुरू करते हैं, क्योंकि कितने भी तरीके के किसी भी शेप का डिजाइन का सेल हो, सभी में एक चीज कॉमन होती है, टर्मिनल। क्या कॉमन होता है? टर्मिनल। तो all electric cell have two terminal, है ना। अब टर्मिनल क्या होते हैं, जैसे कि हमारे दो हाथ होते हैं, ठीक है, और हमारे दो पैर, ठीक है, मतलब एक पैर, एक पेयर ऑफ लेग्स और एक पेयर ऑफ हैंड्स, है ना। इनकी मदद से आप सारा काम कर पाते हैं। उसी तरीके से हमारे जो आपका सेल है उसके भी दो टर्मिनल होते हैं, दो सिरे होते हैं हिंदी में बोले तो, ठीक है, एक ये और एक ये नीचे की तरफ, ठीक है, जिनकी मदद से वो क्या करता है, Electricity को यहाँ से वहां पहुंचा पाता है। जैसे हमारे दो हाथ हैं, उसी तरीके से इसके दो हाथ क्या कहलाते हैं, टर्मिनल कहलाते हैं, ठीक है ना। तो electric cell have two terminals, a positive terminal and a negative terminal, ठीक है। अब आप हैं लेफ्ट और राइट अपने जैसे हाथ होते हैं, उसी तरीके से इनके जो टर्मिनल होते हैं, एक होता है पॉजिटिव टर्मिनल, ठीक है, और एक टर्मिनल कौन सा होता है, नेगेटिव टर्मिनल। अब ये पॉजिटिव या नेगेटिव, इसका मतलब क्या है, तो ये ना थोड़ी सी बड़ी क्लास में आप जाओगे ना तो समझ में आएगा कि भाई ये जो सारी चीज़ें हैं उनके अंदर कुछ चार्ज होते हैं, ठीक है, कुछ पॉजिटिव चार्जेस होते हैं, कुछ नेगेटिव चार्ज होते हैं। तो जहाँ पे चार्जेस की संख्या ज़्यादा होती है, नंबर ज़्यादा होते हैं, वो पॉजिटिव, और जहाँ पर कम होती है उसे अपन नेगेटिव कहते हैं, ठीक है। तो चलिए ये कहानी अभी अपन आगे के लिए छोड़ देते हैं। अभी फिलहाल हम ये जान लेते हैं कि जो आपकी बैटरी है उसमें दो टर्मिनल्स होंगे, एक होगा आपका पॉजिटिव टर्मिनल और एक होगा आपका नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। सो जब आप इन दोनों टर्मिनल के बीच में किसी भी वायर को कनेक्ट कर देते हो या फिर किसी सोर्स को, सोर्स को या फिर आप सोर्स तो एक खुद है क्या, जैसे कि आपने बल्ब को कनेक्ट कर दिया तो क्या होता है कि वो डिवाइस या बल्ब जो है वो जलना शुरू हो जाता है। क्योंकि क्या होगा, जैसे ही यहाँ पर आपने किसको कनेक्ट कर दिया, वायर को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो अब चलिए एक बात आपको आगे की क्लास की पहले ही बता दें कि जैसे आप क्या करते हो ना कि इन दोनों के बीच में वायर लगा देते हो, तो अब यहाँ पे क्या है, चार्ज भरे हुए हैं, ठीक है। अब करंट क्या होता है, सबसे पहले आप ये जानो, करंट या फिर इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक करंट की बात करें, मैं यहाँ पे इलेक्ट्रिक लिख देती हूँ, तो ये होता है फ्लो ऑफ चार्ज।
ठीक है, चार्ज का फ्लो होना ही क्या कहलाता है? इलेक्ट्रिक करंट कहलाता है। अब मैडम ने क्या बताया आपको? मैडम ने बताया कि यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है और यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है, ठीक है। अब क्या होता है कि करंट हमेशा किसकी तरफ बहता है? पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, ठीक है। यहाँ खचाखच सारे के सारे चार्जेस भरे हुए हैं, यहाँ पर नेगेटिव है, ठीक है। तो जो करंट है वो कैसे फ्लो करता है हमेशा? पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। अब भाई अगर करंट को बहना है, अब करंट कैसे बहता है? क्योंकि चार्ज कैरियर कहाँ जाते हैं आपके? एक जगह से दूसरी जगह। तो अब देखिए बेसिकली क्या होता है कि जो चार्जेस है ना, ठीक है, आप ऐसा समझ लीजिए कि एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है। तो जो नेगेटिव है जहाँ चार्ज कैरियर, वो क्या चाहता है कि मैं पॉजिटिव की तरफ जाऊं, ठीक है। तो जब ये नेगेटिव चार्ज कैरियर आपके पॉजिटिव की तरफ भागने की कोशिश करता है ना, तो आपस में इनमें टकराव हो जाता है, झगड़ने लग जाते हैं। तो इससे क्या एक चमक सा, एक लाइट सा, एक चार्ज सा प्रोड्यूस हो जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं? करंट। तो ये जो आपके पार्टिकल्स हैं, चार्ज हैं, वो कहाँ से कहाँ बहते हैं? नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, और उसकी मदद से ये जो करंट है वो बहने लग जाता है पॉजिटिव से नेगेटिव। तो आपको तो सिंपल इतनी कहानी अभी आपको याद रखिएगा कि जैसे ही हम पॉजिटिव टर्मिनल या नेगेटिव टर्मिनल के बीच में किसी कॉपर के वायर को या कंडक्टर को, ठीक है, कंडक्टर और इंसुलेटर्स के बारे में मैंने आपको बताया था। कंडक्टर क्या होता है, सबसे पहले इस, अगर नहीं पता है तो पहले तो इसकी कहानी आपको समझा दें कि कंडक्टर जिसकी मदद से ये जो आपका करंट है, ठीक है, वो इजीली फ्लो कर पाए, ठीक है, बाय विच करंट फ्लो, ठीक है। अब कंडक्टर्स क्या होते हैं? जिनसे कि आपका करंट आसानी से फ्लो कर पाए, जैसे कि हीट के कंडक्टर जिनसे हीट फ्लो कर पाए, ठीक। और दूसरे होते हैं हमारे इंसुलेटर, ठीक है, जिनसे कि करंट फ्लो नहीं करता, ठीक है। अब कंडक्टर क्या होता है? तो कॉपर का वायर होता है, ठीक है। और इंसुलेटर क्या होता है? लकड़ी, प्लास्टिक, ये सभी आपके इंसुलेटर्स हैं। तो आपने जैसे ही इसके बीच में क्या लगाया? कंडक्टर वायर लगा दिया। कंडक्टर मतलब कि कॉपर का वायर लगा दिया, ठीक है। तो क्या होगा, मैंने आपको क्या बताया कि जैसे ही इन दोनों टर्मिनल के बीच में एक पाथ बना दिया जाता है, एक पुल बना दिया जाता है, तो करंट जो है वो फ्लो होना शुरू हो जाता है। आप बस इतना याद रखिए, ठीक है। तो भाई जैसे ही आपने यहाँ पे वायर को लगाया तो करंट जो है वो इस तरह से पॉजिटिव से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ बहना शुरू हो जाता है। अब अगर मैंने इस वायर के बीच में लगा दिया एक बल्ब, ठीक है, तो अब क्या होगा, बल्ब को तो क्या चाहिए, करंट चाहिए। जैसे ही करंट मिलेगा तो वो क्या हो जाएगा, जलने लग जाएगा। तो जैसे ही जो करंट है वो यहाँ से बहता हुआ इस बल्ब पे जाता है तो ये जो आपका बल्ब है वो ग्लो कर जाता है।
आई बात समझ में? तो भाई बैटरी के दो टर्मिनल होते हैं, एक होता है पॉजिटिव टर्मिनल, एक होता है नेगेटिव टर्मिनल। अगर हमने उन दोनों के बीच में एक सो एक किसी भी डिवाइस को लगा दिया वायर की मदद से, तो वो डिवाइस जो है वो जलना या चालू हो जाएगा, क्योंकि उसके थ्रू करंट बहना शुरू हो जाएगा। तो when the two terminal are connected to the electrical device, electric current flows through it. तो जब भी कोई इलेक्ट्रिकल डिवाइस को आप इन दोनों टर्मिनल के बीच में लगा देते हो तो वो करंट क्या होता है, उसमें से फ्लो करने लग जाता है। जैसे कि आपका रिमोट, टीवी का रिमोट कंट्रोल। अब टीवी के रिमोट में क्या होता है, पीछे की तरफ ऐसा एक खांचा बना हुआ होता है, है ना, यहाँ पे एक प्लेट होती है, है ना, और एक यहाँ होती है। तो यहाँ पर आप पॉजिटिव को लगा देते हो, यहाँ नेगेटिव को लगा देते हो। तो जैसे आप सेल को इसमें इंसर्ट करते हो वैसे ही उसमें क्या बहने लग जाता है, करंट बहने लग जाता है, और उस करंट बहने की वजह से जो भी आपका रिमोट है वो चालू हो जाता है। ठीक है, बस यही एक कॉन्सेप्ट है, क्योंकि बस इसमें कनेक्शन होना चाहिए। वहां पे वायर क्या है, इंटरनल कनेक्शन है, है ना, इससे जोड़ा और नीचे वाले से जोड़ा, तो जो आपका सेल है वो काम करना आपका शुरू कर देता है। ठीक है, सो इसके अलावा अब आपने समझ लिया कि दो टर्मिनल्स होते हैं, एक पॉजिटिव टर्मिनल और एक नेगेटिव टर्मिनल होता है। ठीक है, जिसकी मदद से अगर आपने बीच में उसमें कोई भी इलेक्ट्रिक डिवाइस वायर के थ्रू लगा दिया है तो वो डिवाइस जो है वो चलना चालू हो जाएगा। अब ये ऐसा है कि आपने इसको लगा दिया एक बड़े से ट्यूबलाइट के साथ और उसके दोनों वायर को इसके पॉजिटिव और नेगेटिव से चालू लगा दिया, तो क्या ट्यूबलाइट जल जाएगी? नहीं भाई, मैंने आपको बताया कि हर चीज़ के लिए अलग-अलग चीज़ें बनी हुई होती हैं, डिपेंड करता है कि इसके अंदर कितना वोल्टेज है, है ना। तो ये जितनी भी छोटी-छोटी सेल्स हैं ये छोटे-छोटे वोल्टेज के लिए बनी होती है, मतलब इनमें थोड़ी कम-कम Electricity होती है, तो ये सिर्फ जित, उन सारी चीज़ों को चलाएगा जिनको कम एनर्जी की ज़रूरत है। लेकिन अगर अपन टीवी की बात करें, अपन बात करें रेफ्रिजरेटर की बात करें या बड़े से ट्यूबलाइट या फैन की बात करें, तो ये सेल इनको जला नहीं पाएगा, क्योंकि इसके पास इतना खाना नहीं है जितना उनको चाहिए। जब इनको बढ़िया भरपूर खाना मिलेगा ना, भरपूर एनर्जी मिलेगी ना, तभी ये चीज़ चल पाएंगी। ठीक है, इसलिए सेल का यूज़ काय में करते हैं, छोटे-छोटे से डिवाइसेस को चालू करने के लिए किया जाता है। अब भाई सेल के बारे में आपने देखा होगा कि इसके ऊपर की तरफ एक छोटा थोड़ा सा उठा हुआ पोर्शन होता है और एक नीचे की तरफ थोड़ा सा फ्लैट पोर्शन होता है। ठीक है, तो देखो ये जो उठा हुआ पोर्शन होता है ऊपर की तरफ वो होता है मेटल कैप। क्या कहलाता है वो? मेटल का कैप कहलाता है। ठीक है, और ये जो नीचे का फ्लैट सरफेस होता है जिसमें थोड़ा सा हल्का सा उठा हुआ रहेगा और डिस्क टाइप का दिखता है नीचे से, ऐसा दिखता है। ठीक है, तो ये जो डिस्क टाइप का शेप है और ऊपर की तरफ का शेप कैसा होता है, ऐसा होता है, थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठा हुआ है ना। तो ये जो डिस्क मेटल डिस्क है इससे आप समझ सकते हो कि जो उठा हुआ पोर्शन रहेगा ना वो पॉजिटिव टर्मिनल रहता है और जो फ्लैट सरफेस रहती है वो नेगेटिव टर्मिनल रहता है, ठीक है। उठा हुआ क्या रहेगा, पॉजिटिव। अब ऐसा याद रखो कि भाई बहुत सारे लोग थे तो उन्होंने ऊपर से धक्का दिया और वो उठ गया, ठीक है, तो वो पॉजिटिव टर्मिनल, और नेगेटिव टर्मिनल मतलब बिल्कुल फ्लैट, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि कभी बैटरी में ऐसा पॉजिटिव और नेगेटिव नहीं है तो आप समझ जाओगे कि पॉजिटिव कौन सा हिस्सा है और नेगेटिव कौन सा हिस्सा। तो जो उठा हुआ रहता है कैप के समान, वो मेटल कैप क्या रिप्रेजेंट करता है, पॉजिटिव, और ये जो आपका नीचे की तरफ डिस्क जैसा रहता है, थोड़ा सा फ्लैट रहता है, वो होता है नेगेटिव टर्मिनल। तो ये इसमें दो चीज़ें होती हैं, metal cap and metal disc. अब इसके अंदर क्या होता है, तो जैसे हमने बताया कि ये एक तरीके का इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है। अब इलेक्ट्रोकेमिकल का मतलब क्या होता है, अगर अपन इसकी पूरे अंदर के स्ट्रक्चर को देखें तो कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर है, ठीक है। अगर सेल को अंदर से तोड़ दिया तो ये देखिए आपको क्या दिखता है, सिर्फ ये पॉजिटिव टर्मिनल दिखता है और ये नेगेटिव टर्मिनल दिखता है, लेकिन बीच में क्या है, देखिए एक लंबी लंबा सा कैथोड है ये, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा आगे अपन आगे की क्लास में समझेंगे, बस आपको एक बता देती हूँ। कैथोड होता है, इलेक्ट्रोपेस्ट होता है, ठीक है, सेपरेटर होता है, कार्बन एंड मैग्नीशियम डाइऑक्साइड का मिक्सचर होता है, और अंदर क्या होता है, कार्बन और मैग्नीशियम डाइऑक्साइड का मिक्सचर होता है। एक जगह एनोड लगा होता है जो कि आपके नेगेटिव टर्मिनल को बनाता है, कैथोड जो है वो पॉजिटिव टर्मिनल को बनाता है, ठीक है। तो ये जो मिक्सचर है ना कार्बन और मैग्नीशियम का, यही है वो केमिकल जो कि इस चार्ज को स्टोर करके रखेगा और जिसकी मदद से जैसे ही वायर लगा तो ये बल्ब को जला देगा, ठीक है। तो ये इसके अंदर का स्ट्रक्चर है, मतलब ये कार्बन और मैग्नीशियम डाइऑक्साइड का केमिकल इसके अंदर होता है। इसकी कहानी तो आगे समझेंगे, बट फिलहाल आपके लिए इतना ज़रूरी है कि इतना आपको याद रहे कि इसके अंदर एक केमिकल स्टोर्ड होता है और इसी केमिकल को ये क्या करता है, दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट करता है। देखिए अब क्या होता है कि कोई भी एनर्जी अगर आपको बनानी है तो किसी एक तरीके की एनर्जी को हमें कन्वर्ट करके किसी और तरीके की एनर्जी में कन्वर्ट करना पड़ता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं विंड की, तो मैंने आपको बताया था कि Electricity कैसे कैसे बन सकती है। हाइड्रो पावर प्लांट से बनती है, विंड पावर प्लांट से बनती है, या फिर न्यूक्लियर पावर प्लांट से बनती है। तो यहाँ पर हाइड्रो की बात करें तो हाइड्रो मतलब पानी, ठीक है। तो पानी का जो एनर्जी है, पानी की जो एनर्जी उसको आप किस में कन्वर्ट कर रहे हो, Electricity में। विंड पावर में हवा से जो एनर्जी मिल रही है उसे किस में कन्वर्ट कर रहे हो आप, Electricity में। मतलब कि किसी भी एनर्जी को अगर बनाना है तो एक एनर्जी को आपको दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट करना पड़ता है, ठीक है। और ये एनर्जी क्या होती, कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं होती। अब जैसे कि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हमने सेल के अंदर रखा हुआ है केमिकल, और ये केमिकल किस में कन्वर्ट हो रहा है, Electricity में। मतलब कि केमिकल की एनर्जी किस में कन्वर्ट हो रही है, Electricity में, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में।
ठीक है, और वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी फिर किसमें कन्वर्ट होती है? जब बल्ब ग्लो करता है तो लाइट एनर्जी में, ठीक है, और वो लाइट एनर्जी फिर किसमें कन्वर्ट हो जाती है? हीट एनर्जी में। मतलब कि देखिए कि एनर्जी को आप कभी खत्म नहीं कर सकते, बस उसको एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो। तो सेल के अंदर भी क्या होता है? केमिकल भरा हुआ होता है। तो इस केमिकल की जो एनर्जी है वो किसमें कन्वर्ट होती है? इलेक्ट्रिकल में। तो it convert stored chemical energy into electrical potential energy. मतलब केमिकल जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है? Electricity में, इलेक्ट्रिक करंट में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, allowing the positive charge to flow from the positive terminal to the negative one through an external circuit. ठीक है, और ये जो केमिकल है जब वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है तो वो कैसे कन्वर्ट होता है? वो कन्वर्ट होकर Electricity में बदलता है, करंट में बदलता है, जो कि पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ बहता है। आई बात समझ में? तो बहुत आसान है भाई कि सेल के अंदर होता है केमिकल, जो कि केमिकल जो है वो Electricity में कन्वर्ट होगा। इसलिए अपन क्या ये कह सकते हैं कि क्या केमिकल भी खत्म होता है? तो जी हाँ, केमिकल क्योंकि किसमें कन्वर्ट हो रहा है? Electricity में, तो इसलिए धीरे धीरे वो खत्म होगा। जैसे कि आपने आटा लिया, आटे की मदद से आपने रोटी बनाई, तो रोटी बनाते जाओगे तो आटा खत्म तो होगा ना। इसी तरीके से जो सेल के अंदर केमिकल है जैसे जैसे वो खत्म हो जाता है तो फिर थोड़ी देर बाद जब जैसे आपका सेल काम करना बंद कर देता, मतलब कि उसके अंदर का केमिकल खत्म हो चुका है, इसलिए वो करंट को नहीं बना पा रहा और आपका वो फिर आपको उसको फेंकना पड़ता है, एक नई बैटरी आपको लेनी पड़ती है। ठीक है, तो भाई ये जो केमिकल है वो Electricity में कन्वर्ट होता है और अपने पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ बहता है। ठीक है, तो जिसी को ही हम क्या कहते हैं, उसी जो इसके बहने को पॉजिटिव से नेगेटिव टर्मिनल तक का टर्मिनल तक ये जो चार्ज का फ्लो होता है उसी को ही हम क्या कहते हैं, इसको ही हम करंट कहते हैं। ठीक है, And when chemical in cell used up, it electrical cell stops producing electricity. और जैसे ही ये जो केमिकल होता है सेल के अंदर वो खत्म हो जाता है, उसकी जो electrical cell है वो काम करना, मतलब जो Electricity प्रोड्यूस करने की जो क्षमता होती है, जो उसमें आ, जो भी उसके अंदर स्ट्रेंथ होती है वो क्या होती है, कम हो जाती है और फिर वो सेल खत्म हो जाता है, खराब हो जाता है। ठीक है, सो, अब इलेक्ट्रोकेमिकल जो सेल होती है, इलेक्ट्रोकेमिकल वर्ड अब आप समझ गए ना कि क्यों हम इलेक्ट्रोकेमिकल कह रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर भरा हुआ है केमिकल जो कि कन्वर्ट हो जाता है Electricity में, और जैसे ही अगर आप इसके बीच में वायर लगाओगे तो करंट फ्लो करेगा और आपके डिवाइस को चलाएगा। अब ये इलेक्ट्रोकेमिकल का यूज कहाँ कहाँ है, तो these cells are used in torch, torch में हम यूज करते हैं। अब आपने देखा होगा कि पहले ना बड़ी बड़ी गोल गोल सी सेल्स आती थी टॉर्च के लिए, एक बड़ा सा टॉर्च आता था, कई बार अभी भी शायद मिलती होंगी।
ठीक है। तो अलग-अलग एप्लीकेशन के लिए अलग-अलग तरीके के केमिकल को भर के, बड़े एप्लीकेशन के लिए ज़्यादा केमिकल डालना पड़ेगा क्योंकि उसको ज़्यादा करंट की ज़रूरत पड़ेगी, छोटी-छोटी सेल्स को कम केमिकल की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो अब लेकिन अब क्या हो चुकी है कि आजकल ना रिचार्जेबल सेल्स भी बन चुकी हैं, मतलब कि उसके केमिकल की एनर्जी जो है उसको आप बार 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 क्या कर सकते हो, रिचार्ज कर सकते हो, ठीक है। अब रिचार्जेबल सेल्स भी मार्केट में आ चुकी है। So these cells are used in torch, digital cameras and hearing aids, batteries, watch, video games, accessories जितनी भी होती हैं उन सभी में हम इन सारे एप्लीकेशन इलेक्ट्रोकेमिकल्स का यूज़ करते हैं। These cells are also being used in medical implants in the body, ठीक है। मेडिकल, अ, जितने भी आपके, अ, चीज़ें होती हैं, मेडिकल इक्विपमेंट्स होते हैं, ठीक है, उसमें भी हम यूज़ करते हैं। These cells are also used in satellite rocket launch equipment, satellite में, रॉकेट लॉन्च इक्विपमेंट में, सब जगह इन सेल्स का यूज़ होता है। अब छोटी सी सेल का नहीं, वहाँ पर बड़ी बड़ी सेल्स और बैटरी बनाई जाती है जिनका यूज़ किया जाता है। These are generally used in tiny devices for battery storage, ठीक है। अब ये छोटे छोटे से डिवाइसेस में हम इसको लगाते हैं ताकि हम बैटरी स्टोरेज बना करके पूरा इसका यूज़ कर सकें। सो, अब एक एक्टिविटी है जिससे अपने को सेल का जो वर्किंग है ना वो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा। कैसे? क्योंकि देखिए मैंने आपको बताया था कि ये जो आपका सेल होता है इसमें दो टर्मिनल होते हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। अब जब भी किसी चीज़ को आपको जलाना है, जलाना मतलब कि अगर किसी को वर्क करवाना है तो ये ज़रूरी है कि उसके भी दो टर्मिनल्स हो, पॉजिटिव टर्मिनल और एक नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। और आपको क्या करना पड़ता है, कैसे कनेक्ट करना पड़ता है, मान लीजिए कि यह है आपका सेल, ठीक है। तो सेल का ये जो पोर्शन मैं बना रही हूँ ये कौन सा टर्मिनल है, पॉजिटिव और एक नेगेटिव, ठीक है। तो जो भी डिवाइस, फॉर एग्जांपल अगर आप अपन बल्ब की ही बात करें तो आपको अगर इसको ग्लो करवाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें भी ये जो आपका बल्ब है इसमें भी दो टर्मिनल होंगे, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, ठीक है। तो क्या अगर पॉजिटिव को पॉजिटिव से और नेगेटिव को नेगेटिव से कनेक्ट करने पे ये जल जाएगा? जी नहीं। एक्चुअल में क्या होता है कि हमें पॉजिटिव को नेगेटिव से और नेगेटिव को पॉजिटिव से कन्वर्ट, अ, से कनेक्ट करना पड़ता है। हमेशा ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। इस केस में कभी भी बल्ब ग्लो नहीं करेगा। ग्लो किस केस में करेगा? अगर आपने बैटरी लगाई हुई है या फिर आपने कोई भी, भी सप्लाई से कनेक्ट करोगे, ठीक है। बैटरी के लिए ज़रूरी है कि आपको ये पता हो कि जो भी चीज़ को आप कनेक्ट कर रहे हो उसके नेगेटिव से और इसके पॉजिटिव से आपको अपोजिट कनेक्शन करना पड़ेगा। एक बात याद रखिए, पॉजिटिव पॉजिटिव चाहे मैग्नेट हो चाहे आपका Electricity हो, ये सभी रिपल करेंगे और, अ, नेगेटिव पॉजिटिव एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। ये आगे हम ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे, लेकिन अभी आपको एक बात याद रखनी है कि पॉजिटिव को नेगेटिव से और नेगेटिव को पॉजिटिव से ही हमें कनेक्ट करना होता है, ठीक है।
अब जैसे कि मान लीजिए कि हमारे पास एक बल्ब है, ठीक है। अब बल्ब के बारे में आपको क्या देखना होगा कि इसका पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल कहाँ होता। तो आप अपना एक टॉर्च ले लीजिए, जैसा कि इन्होंने बताया हुआ कि take a torch and look inside its bulb. एक टॉर्च ले लीजिए, उसके बल्ब के अंदर देखिए। You can also take out the bulb with the help of your teacher और जो भी एल्डर वन है उनकी मदद से इस बल्ब को आप बाहर भी निकाल सकते हो। और बहुत ध्यान से देखिए, व्हाट डू यू नोटिस। तो आप क्या देखोगे, आप देखोगे कि इस ग्लास के अंदर एक छोटा सा यहाँ पर पतला सा वायर दिख रहा है और इस वायर के दोनों तरफ आपको दो इस तरह से एक थोड़े से स्ट्रॉन्ग वायर्स दिखेंगे जिससे वो कनेक्टेड होगा, कुछ इस तरह से, ठीक है। तो ये जो पतला सा वायर होता है इसे हम क्या कहते हैं, फिलामेंट कहते हैं। और यही फिलामेंट जो है ना, जब आप बल्ब को जलाते हो तो यही फिलामेंट जो है वो सबसे ज्यादा ग्लो करता हुआ आपको दिखाई देता है। इसका मतलब कि ये जो दो वायर इस फिलामेंट से कनेक्टेड है, ठीक है, उनमें से एक इसको पॉजिटिव और एक इसको नेगेटिव दे रहा होगा, जिसकी मदद से ये बीच में ग्लो करेगा, ठीक है। क्योंकि हमें क्या करना है, किसी भी चीज़ को अगर जलाना है तो उसका एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव पॉइंट होना चाहिए। तो इस बल्ब के लिए पॉजिटिव और नेगेटिव काम कौन कर रहा है, ये रहे इसके दो वायर्स और ये रहा बीच का फिलामेंट, ठीक है। तो इस एक साइड पॉजिटिव होता है और एक साइड नेगेटिव होता है, जिसकी मदद से ये जो फिलामेंट है वो ग्लो कर पाती है और आपका जो बल्ब है वो जल पाता है। तो मतलब कि ये जो फिलामेंट है इसका पॉजिटिव और इसका जो नेगेटिव है इसको हमें कहीं ना कहीं बाहर निकालना पड़ेगा ताकि हम इसको किससे कनेक्ट कर सकें, सेल से कनेक्ट कर सकें, ठीक है। तो अब आपने देखा होगा कि बल्ब के पास एक उठा हुआ पोर्शन होता है और एक नीचे वाला पोर्शन होता है, ठीक है। सो चलिए उसके बारे में आगे जानते हैं। सो, जब आपने इसको टॉर्च से देखा, so do you find a thin wire fixed in the middle of the glass bulb. तो आपने एक पतला सा वायर इसके अंदर देखा होगा। ये वायर थिन वायर क्या है, ये वायर आपका फिलामेंट है। Now switch on the torch on and observe which part of the bulb is glowing. तो जैसे ही आप बल्ब को ऑन करोगे तो कौन सा पार्ट जलता हुआ दिखेगा, ये जो बीच वाला पोर्शन है बल्ब का, यही आपको जलता हुआ दिखाई देगा। The thin wire that gives off light is called the filament of the bulb. तो जैसा अभी हमने डिस्कस कर लिया है कि ये जो थिन वायर है इसी को ही जो कि जल रहा है इसे हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं बल्ब का filament. The filament is fixed to two thicker wires. अब जैसे मैंने अभी आपको बताया कि फिलामेंट किसके बीच में फिक्स होता है, दो थिक वायर होता है, इसके बीच में ये पतला सा जो फिलामेंट है वो लगा हुआ होता है। अगर आप पिक्चर में देख पा रहे हैं तो आपको ध्यान से दिखेगा, ठीक है। So the filament is fixed to two thicker wires, ये जो दो थिक वायर्स हैं इनसे कनेक्टेड है, which also provide support to it, जो कि इसको सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। One of these thick wire is connected to the metal case at the base of the bulb. अब बल्ब का ये जो बेस होता है, ठीक है, जो कि मेटल का केस होता है, ठीक है, इसके बेस से कनेक्टेड होता है। मतलब एक जो वायर है ये क्या होगा, अगर आप इस पिक्चर में देखोगे तो ये एक वायर इसके इस तरह से कनेक्टेड है और जो दूसरा वायर है इसके साइड में इस तरह से कनेक्टेड होता है। ठीक है, so one of the thick wire is connected to the metal case at the base of the bulb and the other thick wire is connected to the metal tip at the centre of the base. और दूसरा कहाँ कनेक्टेड होता है, मेटल के टिप से। एक टिप आपको दिखाई दे रहा है और एक बेस है। ठीक है, तो एक वायर किससे कनेक्टेड है, टिप से कनेक्टेड है, और एक वायर किससे कनेक्टेड है, बेस से कनेक्टेड है। क्लियर है? So the base of the bulb and the metal tip of the base are the two terminal of the bulb. अब जैसे मैंने कहा कि अगर आपको सेल से किसी चीज को चलाना है तो क्या जरूरी है कि सेल के क्योंकि दो टर्मिनल्स होते हैं, पॉजिटिव और एक नेगेटिव, तो जिस भी डिवाइस को चलाना है उसके भी क्या होना चाहिए, दो टर्मिनल, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। तो बल्ब के ये जो दो टर्मिनल्स हैं, ये जो टिप और बेस पर हैं, ये इसके पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल होते हैं। ठीक है, so these two terminal are fixed in such a way that they do not touch each other. अब ये इस तरह से रहते हैं, इस तरह से अंदर की तरफ कनेक्टेड होते हैं बल्ब के, कि ये एक दूसरे से बिल्कुल भी टच नहीं होते। एक देखिए अलग है और एक दूसरा बिल्कुल भी अलग जगह पर है। क्लियर हो गया? So The electric bulb used at home also have a similar design. Thus, both the electric cell and the bulb have the two terminal each. अब आपके घर में जितने भी बल्ब होंगे या जो भी सेल होंगे सभी के अंदर दो दो टर्मिनल होते हैं। Why do they have these two terminals? अब ये दो टू टर्मिनल्स क्यों हैं? क्योंकि अगर हमें Electric Cell से इसको कनेक्ट करना है तो क्या ज़रूरी है, मान लीजिए कि ये है मेरा Electric Cell, ठीक है, इस Electric Cell को अगर मुझे बल्ब के साथ में कनेक्ट करना पड़ेगा तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसके पॉजिटिव को ऐसे और नेगेटिव को ऐसे कनेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये इसका नेगेटिव है और इसका जो बेस है वो पॉजिटिव है। ऐसा इसलिए कनेक्ट करना पड़ता है ताकि दो टर्मिनल आपस में कनेक्टेड हो और एक सर्किट बन जाए। सर्किट का मतलब होता है एक तरीके का क्लोज पाथ बन जाए, जिससे कि जो भी चार्ज इसमें फ्लो हो रहा है उससे आसानी से करंट फ्लो हो और आपका बल्ब जल जाए। तो ये दो टर्मिनल क्यों होते हैं, ताकि इन दो टर्मिनल को हम बैटरी के या सेल के दो टर्मिनल के साथ में आसानी से कनेक्ट कर सकें। ठीक है, अब आपको इसी वायर के लिए एक और एक्टिविटी है, एक्टिविटी नंबर टू, वो हम देख लेते हैं। तो एक्टिविटी वन से हमें क्या समझ में आया कि भाई Electric Cell का यूज़ कैसे करना है कि भाई दो टर्मिनल उसमें होते हैं तो जिस भी डिवाइस का आपको यूज़ करना है उसके साथ उसके भी दो टर्मिनल होना चाहिए, पॉजिटिव और नेगेटिव, जैसा हमने बल्ब में देखा, जिनको आपको आपस में जोड़ना पड़ेगा, जिससे क्या होगा, करंट फ्लो होगा। और जोड़ोगे कैसे, पॉजिटिव को नेगेटिव से या नेगेटिव को पॉजिटिव से। ठीक है, सेम चार्ज को पॉजिटिव पॉजिटिव को आप नहीं करो, करोगे कनेक्ट, ना ही नेगेटिव और नेगेटिव को।
Take four length of electric wire, ठीक है, with differently coloured plastic covering. अब आपको क्या करना है कि इलेक्ट्रिक वायर लेना है, है ना, और उसकी चार लेंथ लेनी है, ठीक है, फोर लेंथ्स ले लेनी है और सबका कलर कैसा होना चाहिए, अलग अलग। Remove a little of the plastic covering from each length of the wire at the end, ठीक है, हर एक वायर के एंड के जो प्लास्टिक की कवरिंग है उसे हटा दीजिए। This would expose the metal wire at the ends of the each length. मतलब कि देखिए वायर क्या होता है कि अंदर जो होता है ये इस तरह से कॉपर है और उसके ऊपर अपन क्या करते हैं, प्लास्टिक के कवर को लगा देते हैं ऐसा, है ना। अब आपको क्या करना है, इसको कुछ इस तरह से लास्ट से छीलना है, मतलब उसे ऊपर के प्लास्टिक कवर को हटा देना है कि ये जो आपका प्लास्टिक का कवर है वो बस यहीं तक रह जाए और आपका ये जो अंदर का वायर है ये बाहर निकल जाए, है ना, मतलब कि जो अंदर का कॉपर है वो बाहर दिख जाए। Remove a little of the plastic covering from each of the length of the wire at the end. मतलब जितनी भी लेंथ के आपने चार वायर लिए हुए हैं, ठीक है, सभी में से बाहर की तरफ से क्या करना है आपको, एंड एंड से आपको प्लास्टिक की कवरिंग जो थी उसे हटा देना है। This would expose the metal wire at the end of the each length. सबसे क्या होगा कि बाहर से आपको ये जो मेटल है, जो कि किसका होता है, कॉपर का होता है जनरली, ये जो मेटल है वो दिखना चालू हो जाएगा। Fix the exposed part of the two wires, ठीक है, to the cell, the other two of the bulb, ठीक है। अब आपको क्या करना है, fix the expose part of the two wires, ठीक है, दो वायर का जो एक्सपोज्ड, अ, सिरा था उसे आपको किससे कनेक्ट कर देना है, सेल से, ठीक है, और and the other two of the bulb, ठीक है, और बाकी के दो को किससे कनेक्ट कर देना है, बल्ब से, ठीक है। Then you can stick the wires to the bulb with the tape used by the electrician. अब आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको, आ, अगर वायर्स जो है उन्हें आपको बल्ब में स्टिक करना है तो आप इलेक्ट्रिशियन का जो टेप होता है, इलेक्ट्रिक टेप जो होता है, उसको उसकी मदद से भी चिपका सकते हो, लगा सकते हो। यूज रबर बैंड और tap tape to fix the wire to the cell. और जिस सेल, अ, वायर को आपने सेल पे लगाया है उसको आप रबर बैंड की सहायता से कुछ इस तरह से फिक्स कर सकते हो, ठीक है। Now connect the wires fixed to the bulb with the those, now connect the wire fixed to the bulb with those attached to the cell in six different ways as shown in the figure. अब आपको क्या करना है, अलग-अलग तरीकों से घुमा घुमा करके इन वायर्स को कनेक्ट करना है सेल के साथ में और बल्ब के साथ में। For each arrangement find out whether the bulb glows or not. अब आपको हर अरेंजमेंट में देखना है कि कौन से अरेंजमेंट में आपका ये जो वायर है वो जल रहा है या फिर नहीं जला है। Write yes or no for each arrangement in your notebook. Now carefully look at the arrangement in the which of the bulb glow. Compare these with those in which the bulb does not glow. ठीक है? Can you find out the reason of the difference? Keep the tip of your pencil on the wire near one terminal of the electric cell for the arrangement. अब देखिए बेसिकली क्या करना है आपको, हम इन शॉर्ट आपको पूरी एक्टिविटी का कहानी समझा दें।
कि हमें क्या करना है कि वायर्स लेना है अलग अलग कलर के, ठीक है। अब सबको अलग अलग तरीके से आप इसके ऊपर बाउंड कर दो और हर बार एक सिरे को आपको इसके मेटल के टिप से और दूसरे सिरे को किससे कनेक्ट करना है, बल्ब से टिप कर, से कनेक्ट कर देना है, ठीक है। मतलब कि आपको कनेक्शन बनाना है पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में, ठीक है। अब अलग अलग तरीके से आप इसे आ, क्या कर दीजिए, कनेक्ट कर दीजिए। अब आप क्या करोगे, keep the tip of your pencil on the wire near one terminal of the electric cell for the arrangement. अब आप अपने अरेंजमेंट के लिए जो भी आपका electric cell था उसके एक सिरे पर पेंसिल की टिप को रखिए। Move the pencil along the wire all the way to the bulb. और वो जिस तरह से कनेक्टेड है, मतलब कि आपने मान लीजिए कि आपका सेल है और ये है आपका बल्ब, ठीक है, आपने यहाँ से वायर को कनेक्ट किया था और एक यहाँ से कनेक्ट किया था, तो आप पेंसिल की टिप को यहाँ रखिए और देखिए कि कहाँ से कहाँ कनेक्टेड है। From now from the other terminal to the bulb, move along the wire connected to the cell. और फिर उसके बाद इस तरह से उसको लेकर के आइए। Repeat this exercise for all the arrangement. Did the bulb glow for the arrangement in which you could not move the pencil from one terminal to the other? देखिए बेसिकली क्या करना है आपको, बस ये देखना है, आप जैसे मैंने आपको अभी बताया था कि किसी भी चीज़ को ग्लो करवाने के लिए क्या ज़रूरी है कि उसके दो टर्मिनल आपस में कनेक्टेड हो। मतलब कि अगर बल्ब को आपको ग्लो कराना है तो इसके एक टर्मिनल से इसका दूसरा टर्मिनल प्रॉपरली कनेक्टेड होना चाहिए, जैसे कि आप इस डायग्राम में देखिए, ठीक है। बल्ब कैसे ग्लो कर पा रहा है, जब हमने इसके पॉजिटिव को इसके नेगेटिव से और इसके पॉजिटिव को इसके नेगेटिव से कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। अब अगर आपका कनेक्शन कैसे भी आपने वायर को मोड़ा हो, अलग अलग तरीके से डिज़ाइन बनाई हुई हो इसको इस तक पहुंचने के लिए, तब वायर या फिर जो आपका बल्ब है, वायर के थ्रू करंट या फिर बल्ब जो है वो तभी ग्लो कर पाएगा जब आपने इसके पॉजिटिव को इसके नेगेटिव से और इसके पॉजिटिव को इसके नेगेटिव से कनेक्ट किया होगा। आई बात समझ में, दोनों के अलग अलग टर्मिनल्स को। तो आपको ये ऐसे ही अरेंजमेंट बना करके देखना है। आप क्या करो कि एक अरेंजमेंट ऐसा बना लो कि इसके पॉजिटिव को आप पॉजिटिव से और नेगेटिव को आप नेगेटिव से कनेक्ट कर दो, ठीक है। एक अरेंजमेंट ऐसा बना लो कि पॉजिटिव को नेगेटिव से, नेगेटिव को पॉजिटिव से। एक अरेंजमेंट ऐसा बना लो कि सिर्फ आपने क्या किया, यहाँ से पॉजिटिव कनेक्ट किया, नेगेटिव कनेक्ट ही नहीं किया। तो आप देखोगे कि कब बल्ब जलेगा, सिर्फ एक ही केस में जलेगा जब आपने कैसा अरेंजमेंट किया हुआ है, ऐसा पॉजिटिव को ऊपर से और नेगेटिव को नीचे से कनेक्ट किया होगा। क्यों? क्योंकि बल्ब का पॉजिटिव होता है ये वाला हिस्सा और नेगेटिव होता है ये वाला हिस्सा। आई बात समझ में? तो बस यही अरेंजमेंट देखना है। तो भाई यहाँ से इन दोनों एक्टिविटीज के थ्रू हमें दो बातें समझ में आई। एक तो इलेक्ट्रिक बल्ब के बारे में हमने समझा और दूसरा इलेक्ट्रिक बल्ब और सेल के बीच में कैसा कनेक्शन हमें करना चाहिए इसके बारे में हमने जाना। आपको कुछ नहीं करना है, एक छोटी सी सेल लेनी है, एक छोटा सा बल्ब लेना है और उनके बीच में ये दोनों चीज़ें करके करके देखनी होगी। जब बल्ब ग्लो कर जाए that means कि आप समझ जाइए कि आपने सही तरीके का कनेक्शन किया है। और इस तरह से हम एक बात समझ गए कि अगर हमें सेल का यूज़ करना है तो ये ज़रूरी है कि उसके पॉजिटिव को और उसके नेगेटिव को दूसरे वाले के नेगेटिव और पॉजिटिव से हम प्रॉपर तरीके से कनेक्ट कर पाएँ। तो भाई यहाँ तो हम अभी Electric Cell का टॉपिक कर रहे हैं ख़त्म, इस चीज़ को और आगे कंटिन्यू करेंगे हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए Magnet Brains से जुड़े रहिए। और अगर आपको इसका Introduction पार्ट देखना है इस चैप्टर का या फिर बाकी के चैप्टर्स पढ़ना है तो आप कैसे देखेंगे, आप बस गूगल पे टाइप कर दीजिए Magnet Brains डॉट कॉम, तो एक ऑफिशियल वेबसाइट हमारी ओपन हो जाएगी, या यूट्यूब के थ्रू तो आप देख ही रहे हैं, ठीक है। आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक सिलेक्ट करना है सीबीएसई इंग्लिश मीडियम, इसलिए क्योंकि आप ऑलरेडी हिंदी मीडियम भी है, आप हैं इंग्लिश मीडियम से तो आप इंग्लिश मीडियम को चूज़ करिए और class 6 को जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो एक स्क्रीन इस तरह से ओपन हो जाती है। इस स्क्रीन में आप देख रहे हैं कि हर सब्जेक्ट के अलग-अलग फोल्डर्स हैं, तो जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है उसको क्लिक कर दीजिए। जैसे आपको पढ़ना है Science बाय सुरभि तिवारी, तो इस पर वॉच नाउ करिए। वॉच नाउ करते साथ ही एक पूरी लिस्ट खुल जाती है नीचे सारे चैप्टर्स की, तो जो भी चैप्टर पढ़ना है उस पर क्लिक कर दो। क्लिक करते साथ ही वीडियो ओपन हो जाएगा, जिसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। जब आप पूरा वीडियो देख लें, आपको पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करके हमें बताइए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ, ताकि वो भी इसका बेनिफिट उठा सकें। और भाई अब वो सारे बच्चे जो कि हिंदी में पढ़ना चाहते हैं या फिर अगर आपके कुछ फ्रेंड्स हिंदी मीडियम से हैं तो उनके लिए एक बहुत अच्छी खबर है कि Magnet Brains लेकर के आ चुका है Magnet Brains हिंदी, जहां पर हम आपको देते हैं 100% मुफ्त शिक्षा फ्रॉम छठवीं क्लास टू बारहवीं क्लास, मतलब कि छठवीं से लेकर के बारहवीं तक आपको 100% मुफ्त क्लासेस मिल जाएंगी। तो बस आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, ज़्यादा से ज़्यादा इसे भी शेयर करिए ताकि हिंदी मीडियम के सारे हमारे बच्चे जो है इसका बेनिफिट ले सकें। और Magnet Brains पर किंडरगार्टन से क्लास 12 तक सारे इंग्लिश मीडियम के कोर्सेज हैं, प्लस बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन करवाई जा रही है, सब कुछ मुफ्त है। तो भाई इसे ज़रूर से ज़रूर लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सारे लोगों तक ये खबर पहुंच जाए और सभी इसका बेनिफिट ले सकें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जो भी नई अपडेट है वो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.